Hello friends, welcome back to my channel. मैं हूँ सिम्फनी, आ गई हूँ आज आपके लिए बढ़िया सा ब्लॉग लेके। ये कोई ब्लॉग नहीं है, बोल दिया ब्लॉग, लेकिन ये कोई ब्लॉग नहीं है। आज मैं ना आपके लिए कुछ एसेंशियल किचन सेल्फ्स के आइडियाज लेके आई हुई हूँ। एक्चुअली आजकल के टाइम में हमें किचन के लिए कुछ कुछ ऐसे सेल्फ्स की ज़रूरत होती है जिस सेल्फ में हम अपने सामान को ऑर्गेनाइज भी रख सकते हैं और जब भी हम ढूंढे हमको आग के सामने वो दिख भी जाता है। तो ऐसे कुछ सेल्फ्स के आइडियाज़ मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और ये सारे सेल्फ्स के लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप लोगों के साथ शेयर करूंगी। जैसे कि आप लोगों को पता है, हम लोग अगर रेंट में रहते हैं या हम लोग एक छोटे घर में रहते हैं जहाँ पर हम अपने मुताबिक किचन को सेट नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं, बेसिकली मैं अपनी बात कहूँगी तो मैं पहले क्वार्टर में रहती थी, अब भी क्वार्टर में ही रहती हूँ। तो किचन कहीं पर छोटा होता है, कहीं पर रैक कम होता है, कहीं पर रैक ज़्यादा होते हैं और सारे किचन मॉड्यूलर हो ऐसा तो नहीं है, कहीं कहीं किचन मॉड्यूलर होता है, कहीं कहीं किचन नॉन मॉड्यूलर भी होता है। तो इसी के मुताबिक मैं कुछ कुछ ऐसे सेल्फ्स लेके रखी हूँ जिससे कि मेरे किचन के सारे सामान ऑर्गेनाइज भी रहे और जब भी मैं ढूंढूं मेरे को तुरंत से तुरंत मिल जाए। तो चलिए मैं एक एक करके आपको कुछ सेल्फ्स के आइडियाज दूंगी जिससे कि आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा हेल्प मिल जाएगा। तो पहले सेल्फ की तरफ चलते हैं। पहला जो सेल्फ है वो है ये माइक्रोवेव सेल्फ। माइक्रोवेव के ऊपर में मैंने इसको प्लेस किया हुआ है, आप इसको देख सकते हो। ये एक 2 टायर सेल्फ है, ये देखिए ये 2 टायर सेल्फ है। इसके ऊपर मैंने अपने टोस्टर को प्लेस किया है, अपने सारे जो किचन एसेंशियल इलेक्ट्रॉनिक सामान होता है, या चॉपर हो गया, एक स्टीमर हो गया, आपका ब्रेड सैंडविच मेकर हो गया, ये सारे सामान यहाँ पर मेरे अरेंज होके रह जाते हैं। तो ये सेल्फ लेने का मेरा ये प्लान था कि ये सेल्फ मेरे को इसलिए चाहिए था क्योंकि ये सारे सामान को मैं अंदर नहीं रखना चाहती थी, अपने हाथों के आसपास ही रखना चाहती थी, जिससे कि मैं जब भी कोई काम करूं तुरंत मैं इसको पकड़ूं और मेरा काम तुरंत से तुरंत हो जाए। तो पहला सेल्फ था ये एक माइक्रोवेव फ्रेंडली सेल्फ है। इसका एक्चुअल प्राइस एंड डिटेल्स मैं यहाँ पर साइड में अगर होगा तो शेयर कर दूंगी और इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी शेयर कर दूंगी। ये मैंने अमेजोन से लिया हुआ था, मोस्ट प्रोबेबली सारे सेल्फ्स मैंने अमेजोन वगैरह से लिए हुए हैं, तो मैं लिंक्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपके साथ शेयर करूंगी। नेक्स्ट जो सेल्फ की तरफ हम लोग चलेंगे वो है ये ये देखिए, ये एक plastic सेल्फ है जो कि प्लेट्स वगैरह या आपके अगर मैं बेसिकली इसको अपने जो पैन्स वगैरह का कवर्स होते हैं उनको साइज करके रखने के लिए यूज़ करती हूँ, क्योंकि वो सारे जो होते हैं वो हम लोग इकट्ठे कहीं रख देते हैं तो वो मिलता नहीं। तो इसके ऊपर अगर मैं ऐसे साइज करके रख दूंगी तो वो मेरे को तुरंत से तुरंत मिल जाता है। तो इसका प्राइस मेरे को वही 300 के अंदर ही आया था एंड ये मैंने अमेज़न से लिया था। तो इसके ऊपर आप लोग ऐसे प्लेट्स को भी रख सकते हो। ये थोड़ा बड़ा साइज का प्लेट है, लेकिन इसके ऊपर आप लोग अगर छोटे प्लेट्स को ऐसे करके रखना चाहो तो रख सकते हो, नहीं तो मैंने जैसे बोला कि देखिए ये जो कवर्स वगैरह आते हैं इसको भी आप ऐसे करके लाइन में रख सकते हो आपके आंखों के सामने कि आपको तुरंत से ही जो भी सामान आप ढूंढे आपको तुरंत से ही मिल जाए। तो ये एक सेल्फ है जो कि मैंने अमेज़न से परचेज किया था एंड इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी। नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, वो भी एक प्लेट सेल्फ है, प्लेट रखने का स्टैंड है। ये तो आप लोगों ने देखा ही होगा। ये बहुत इजीली आपका इसमें मेरा तो मोस्ट प्रोबेबली इसमें 20 प्लेट्स आ जाता है, जिसको कि मैं इसके ऊपर रख देती हूँ। जबकि मेरे को चाहिए होता है तो मैं इसको यहाँ पर ऐसे रख देती हूँ एंड ये जो प्लेट्स वगैरह है उसको मैं ऐसे करके यहाँ पर अरेंज कर देती हूँ, जिससे कि मेरे रसोई करने के टाइम, खाना खाने के टाइम अगर मेरे को चाहिए होता है तो मैं इधर से ही लेती हूँ एंड खाना वगैरह परोसती हूँ एंड खाना खाती हूँ। तो ये हो गया हमारा थर्ड वाला सेल्फ जो कि बहुत ही ज़्यादा हैंडी है और बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है। इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। फोर्थ वाले सेल्फ की तरफ चलते हैं। फोर्थ वाला जो सेल्फ है वो है ये एक चकला बेलन का स्टैंड है मोस्ट प्रोबेबली, लेकिन इसको मैंने अलग वे में यूज किया है। इसके ऊपर मैंने अपना तवा रखा है एंड कुछ सोना का प्लेट्स रखा है। वो हर दिन अलग अलग प्लेट्स में खाना पसंद करती है, बैम्बू प्लेट्स। एंड यहाँ पर मैंने अपने जहाँ पर बेलन रखने का स्टैंड है वहाँ पर मैंने रखा है अपना ये हैंड ब्लेंडर, जिससे कि मेरे को ये मैं इसे यहीं पर ही रखती हूँ एंड जिससे कि मेरे को ये बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो जाता है। इधर से सामान लेके परोसने के लिए हो गया, रोटी वगैरह करने के लिए हो गया एंड दही वगैरह फेंटने के लिए हो गया। ये हैंडी रहता है और तुरंत मैं लेती हूँ एंड यूज़ करती हूँ। अनदर स्टैंड अगर मैं लूँ तो वो ये स्टैंड है, ये जो स्टैंड आप देख सकते हो, इसके ऊपर भी मेरे कुछ इम्पोर्टेंट सामान रहते हैं जो कि हैंडी रहता है और इसको मैं यहीं पर रखती हूँ। यहीं पर रखने से क्या होता है कि मैं इधर से ही लेती हूँ एंड किचन का सारा काम जो भी मेरा होता है वो मैं कर पाती हूँ। एंड नेक्स्ट स्टैंड की तरफ हम लोग चलेंगे।
तो ये जो रैक है आप यहाँ पर देख सकते हो, ये कॉर्नर रैक है और इस कॉर्नर रैक में मैं अपना ग्राइंडर रखती हूँ और नीचे में आप देख सकते हो नमक और सूखी मिर्च भी रखती हूँ एंड यहाँ पर कुछ छोटे मोटे मसाले के डब्बे भी आ जाते हैं। एंड ये जो कॉर्नर का प्लेस होता है हम लोग नॉर्मली यूज़ नहीं कर पाते, तो इस जगह को यूज़ करने के लिए एंड यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा प्लग पॉइंट है, तो ग्राइंडर मेरे को चलाने में यहाँ से इजी होता है, तो मैंने ये वाले रैक को वहाँ पर यूज़ किया हुआ है। एंड यहाँ पर आप ऊपर में देखोगे तो ये जो है ये जो सेल्फ है ये एक्चुअली चकला बेलन का स्टैंड है। तो इसको मैंने यहाँ पर ऐसे हैंग कर दिया है जिससे कि मेरा चकला बेलन ऊपर में ही रहता है, नीचे मैं इसलिए हैंग नहीं कर रही हूँ क्योंकि कॉकरोच वगैरह आते हैं, मुंह वगैरह मारते हैं, तो यहाँ पर रहेगा तो वो प्रॉब्लम नहीं रहता। तो नेक्स्ट मैं कुछ और स्टैंड भी आप लोगों को दिखा देती हूँ। नेक्स्ट मैं आपको दिखा रही हूँ ये कप स्टैंड है। मेरे पास 2-3 टाइप्स के कप्स के स्टैंड्स हैं। जैसे ये वाला कप स्टैंड आप देख सकते हो, जैसे ये वाला कप स्टैंड आप लोग देख सकते हो, इसमें आप 6 कप्स रख सकते हो। और एक कप स्टैंड भी मैं आपको दिखाती हूँ जो कि वुडन है। ये देखिए, ये और एक कप स्टैंड है जो कि वुडन में है। इसमें भी आप 6 कप्स को हैंग कर सकते हो। तो ये वाले भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाते हैं। ये वाले कप स्टैंड भी बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल हो जाते हैं हम लोगों के लिए, क्योंकि हम लोग अगर कप्स वगैरह इधर उधर रखते हैं तो हमको मिलने में प्रॉब्लम होती है। और आप अगर ऐसे ही 2 स्टैंड्स ले जाएं तो वो I think कि 12 कप्स आपके आंखों के सामने रहता है। और कोई घर में आता है या आप खुद कभी कभी चेंज करके पीना चाहते हो तो आपकी आंखों के सामने रहता है एंड तुरंत आपको मिल जाता है हर सामान। Last but not the least मैं आपको दिखाती हूँ और एक सेल्फ जो कि मेरे हिसाब से बहुत ही ज़्यादा किचन फ्रेंडली है। तो चलिए दिखाती हूँ वो। Last but not the least ये है मेरा लास्ट वाला किचन फ्रेंडली सेल्फ या रैक, आप कुछ भी बोल सकते हो। इसको मैंने गैस के पड़ोस में ही प्लेस किया हुआ है एंड यहाँ पर मेरे तेल वगैरह, मेरे सारे कटलरी वगैरह, मेरे मसाले के डब्बे, मेरे टी शुगर कॉफ़ी का बॉक्स, जो भी मेरे को तुरंत चाहिए होता है इसमें सारा कुछ आ जाता है, जो कि मेरे लिए बहुत ही ज़्यादा किचन फ्रेंडली हो जाता है। तो I think ये भी आप लोगों के लिए एक बहुत अच्छा ऑप्शन होगा अगर आपका किचन छोटा है एंड आपको हैंड के पास ही सारा कुछ चाहिए तो आप इसको यूज़ कर सकते हो, बहुत ही अच्छा रहता है ये।
तो आज मैंने आपको ये सारे जो सेल्फ्स दिखाए हैं वो I think कि आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा एक प्लेस फ्रेंडली या किचन फ्रेंडली आप बोल सकते हो, क्योंकि ये सारे सामान अगर आप किचन में सारे नहीं, आपको जितना चाहिए आप उसमें से एक दो परचेज करके आपके मुताबिक आप रख सकते हो, जिससे कि आपका किचन ऑर्गेनाइज्ड रहता है। सेकंड थिंग, आपको जगह भी मिल जाता है, एक ह्यूज स्पेस मिल जाता है आपके किचन में। किचन छोटा हो लेकिन ऐसे ऑर्गेनाइजर्स आप अगर यूज करोगे तो आपको किचन में सामान ऑर्गेनाइज्ड रहने से आपको किचन बड़ा लगता है, स्पेशियस लगता है। ये मेरा मानना है, मेरा पर्सनल व्यू है, आप लोग भी ये ट्राई कर सकते हो। और ये सारे सेल्फ्स के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, अगर आपको चाहिए होगा तो आप लोग वहां से परचेज कर सकते हो। तो फिर मिलूंगी और एक इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ। आज का वीडियो अगर आपको थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। फिर मिलूंगी और एक इंटरेस्टिंग ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।